गुमनाम होकर इस शहर में रहना ही अच्छा है, ज़रा सा जो नाम हो गया तो बदनाम हो जाएंगे हम। नमस्कार, मैं Anjali Chauhan, पेशे से एक पत्रकार। और सभी लोगों के लिए ये सभी रिलेट करते होंगे कि हम बाहर तो सभी तन के खड़े होते हैं अपने सारे दुख दर्द समेट के, पर जो हमारा बिस्तर है वहाँ हम खुद को कितना भी चाहें समेट नहीं सकते, वहाँ हम बिखर ही जाते हैं। तो इस चीज़ से शायद आप लोग रिलेट कर पाएँ। ऐ ज़िंदगी मेरे बिस्तर की ये सिलवटें गवाह हैं कि मैंने कितनी ही रातें तुझे जीने की चाह में गंवाई हैं। बिस्तर की इन सिलवटों में सारी रात मेरी खामोशी ने गुफ्तगू की है। बिस्तर की इन सिलवटों में मेरी कई कहानियां हैं। बिस्तर की ये सिलवटें किसी खराबी की निशानी नहीं, ये निशानी है मेरे होने की, मेरे किस्से कहानियों की। बादस्तूर इंसान खुश रहने के लिए हज़ारों की भीड़ इकट्ठा करता है अपने आसपास। बादस्तूर इंसान खुश रहने के लिए हज़ारों की भीड़ इकट्ठा करता है अपने आसपास, और हमेशा की तरह तन्हा ही रह जाता है, कभी भीड़ में तो कभी खुद में। शुक्रिया। और महीना मोहब्बत का चल रहा है, और मोहब्बत जहाँ हो वहाँ दर्द ना हो तो फिर कैसी मोहब्बत। और सभी यहाँ पे अभी तो 14 तारीख है आज, तो सभी लोग अपने मुकाम पे होंगे जो होंगे, पर जो नहीं है, जो जुदाई पे हैं किसी की, उनके लिए ये सिंगल, सिंगल और ब्रोकन का भी ख्याल रखना पड़ता है ना थोड़ा। वो अंधेरे की आगोश में एक बंद कमरा, जहां मैं बिस्तर के कोने में सिमट कर तुम्हारी तस्वीर को निहारते हुए लबों पर मुस्कान आंखों में पानी लाती हूँ। वो अंधेरे की आगोश में एक बंद कमरा, जहां मैं बिस्तर के कोने में सिमट कर तुम्हारी तस्वीर को निहारते हुए लबों पर मुस्कान आंखों में पानी लाती हूँ। उस बंद कमरे में कभी सारी रात रोशनी की चमक में मैं बिस्तर के इस कोने से उस कोने करवटें बदलते हुए वीडियो कॉल पर तुमसे गुफ्तगू किया करती थी। अब उसी कमरे में तन्हाई की चादर ओढ़े तुम्हारी फ़ोटो को जूम कर करके मैं देखती हूँ और सारा जीवन तुम्हारे संग जी आती हूँ। तुम मुझसे हो बेखबर, तुम मुझसे हो बेखबर, पर आज भी मैं सारे किस्से कहानियाँ सिर्फ तुम्हें ही सुनाती हूँ। हाय, आज भी मैं उस बंद कमरे में तुम्हारी ही याद सजाती हूँ।
और आखिर में हर किसी के लिए ये, सभी के लिए मोहब्बत चाहे कोई किसी प्रेमिका से करे, परिवार से करे, अपने आप से करे या किताब से करे या लिखने से करे, सबके लिए। हम जल जाएंगे तुम जल जाओगे, हम जल जाएंगे तुम जल जाओगे, सब जल जाएंगे, बस इश्क की आग बचेगी, बस इश्क की आग बचेगी। शुक्रिया।